आप सभी को नमस्कार। जैसे कि हम सब जानते हैं कि इस समय हमारा पूरा देश, साथ ही हमारा प्रदेश भी कोविड 19 की जो सेकेंड वेव है, उसे जूझ रहा है। हमारे देश में, हमारे प्रदेश में कई ऐसे परिवार हैं कि जिन्होंने इस पैंडेमिक के रहते अपने नज़दीकी लोगों को गंवाया है। बहुत सारे परिवार ऐसे हैं कि जिन्होंने अपने परिवारजनों को अपने सामने दम तोड़ते हुए देखा है। और ये जो सिचुएशन है, ये बहुत ही दुखदायक है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खुद को इस हालात में हेल्पलेस फील कर रहे हैं। हमारी कितनी भी मन की भावना हो कि हम हमारे परिवारजनों को बचाएं किसी भी तरीके से, हम हेल्पफुल हो, लेकिन इस सिचुएशन में बहुत सारी फैमिलीज़ ऐसी है जो अपने आप को लाचार फील कर रही है, जो चाहते हुए भी कुछ नहीं कर पा रही है। और यही हाल अगर मैं कहूँ तो यही हाल हमारे यहाँ की जो डॉक्टर्स है, जो हेल्थ केयर वर्कर्स है, कहीं ना कहीं उनकी भी मन की भावना यही है। कोई उन्हें कितना भी ब्लेम करे, लेकिन हमें इस बात को समझना होगा कि ये जो हालात है ये पूरे देश भर में है। हमारे प्रदेश में भी ये जो हालात है उसे लड़ने के लिए, उसे जूझने के लिए हमारे यहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो पूरे पूरे प्रयास कर रहा है। हमारे देश की जो सरकार है वो पूरी प्रयास कर रहे हैं कि हमारी जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसे मजबूत बनाया जाए, हर वो फैसिलिटीज़ हमारे हेल्थ केयर सेक्टर्स को दी जाए। लेकिन कई ऐसे सिचुएशंस इतने क्रिटिकल हो जाते हैं कि डॉक्टर्स और जो हेल्थ केयर वर्कर्स है वो अपने आप को हेल्पलेस फील करते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में जो सबसे ज़्यादा आवश्यक है वो ये है कि कोविड नाइन्टीन हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, क्योंकि इसकी जो फर्स्ट वेव थी उसमें किस तरह के प्रिकॉशंस लेने हैं उसे हम सब भली भांति वाकिफ़ है। बस बात इतनी सी है कि हमें उन सभी जो प्रिकॉशंस थे उसे इस बार बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो करना होगा। हम जहाँ तक हो सके अपने घरों से बाहर ना निकले, जहाँ तक आवश्यक ना हो तब तक हम अपने घरों में रहे, जो भी सामान हो, ज़रूरत की चीज़ें हो, वहाँ तक ही अपना बाहर जाना लिमिट रखें। और ख़ास तौर पर हमारे जो परिवारजन हैं उसे सुरक्षित रखें, हमारे बच्चों को सुरक्षित रखें, हमारे परिवार को सुरक्षित रखें। ये बात हम सब समझते हैं कि हम जो भारत देश के जो लोग हैं, हम सब एक इमोशंस के साथ हमेशा जुड़े हुए होते हैं। हम सब जॉइंट फैमिलीज़ में रहते हैं, हम सब बहुत सारे रिलेटिव्स के बीच में रहते हैं और इसीलिए हम इस बात से बहुत ज़्यादा यूज़ टू है कि हम समय समय पर बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली हमारे रिलेटिव्स को मिलते रहें।
अगर हम ये चीज़ नहीं करते हैं तो हमें कहीं ना कहीं वो कमी फील होती है। लेकिन इस बार हमें उस चीज़ को समझना होगा कि जितना हो सके उतना हम हमारे रिलेटिव्स के साथ, रिश्तेदारों के साथ फ़ोन पर टच में रहे, वो भी ज़रूर करें, क्योंकि बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ है जो सेल्फ आइसोलेटेड है, तो उनके साथ भी ज़रूर हम संपर्क में रहे, लेकिन फ़ोन के द्वारा, एक कॉल के द्वारा उनके साथ संपर्क में रहे और जो हम ज़्यादा करके मिलते रहते हैं उसे अवॉइड करें, ज़्यादा समय अपने आइसोलेटेड फॉर्म में अपने घर में ही बिताएं। ख़ास तौर पर मैं एक मैसेज हमारे प्रदेश की भी, देश की भी जो भी बहनें मेरा मैसेज देख सकती हैं उन्हें भी मैं कहना चाहूँगी कि ऐसे समय में बहुत सारी महिलाएं ऐसी है कि शायद जिन पर अचानक से ये आपदा आ पड़ी है, उन पर अचानक से अपने फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है और कहीं ना कहीं वो भी हेल्पलेस फील कर रहे हैं अपने आप को, क्योंकि बहुत सारी फैमिलीज ऐसी है जहाँ पे हस्बैंड जो है वो सेल्फ आइसोलेटेड है, काफ़ी काफ़ी दिनों तक बच्चों से मिल नहीं पा रहे हैं, अपनी वाइफ से मिल नहीं पा रहे हैं, या फिर हस्बैंड वाइफ आइसोलेटेड है और जो उनका बच्चा है वो कहीं और सुरक्षित जगह पर है। तो ऐसे समय में मैं उन सभी महिलाओं से भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप सब हिम्मत रखें, हौसला रखें। आप अगर हिम्मत रखेंगे तो आपके परिवार को बहुत बड़ा हिम, बहुत बड़ी हिम्मत और हौसला आपसे मिलेगा। इसीलिए आप ज़रूर हिम्मत रखें और बिल्कुल भी पैनिक ना करें। ये सबसे इम्पॉर्टेंट मैसेज मैसेज है कि हम सब बिल्कुल भी पैनिक ना करें, सिर्फ और सिर्फ प्रिकॉशंस जो भी है उसे फॉलो करें, जो गाइडलाइंस है उसे फॉलो करें और मैं समझती हूँ कि बहुत जल्द हम इस सिचुएशन से बाहर आ पाएंगे। अगर हम सब कोऑपरेट करेंगे तो ज़रूर बहुत जल्द हम इस प्रॉब्लम से बाहर आ पाएंगे।